बिग बॉस फेम और हरियाणा की मशहूर डांसर Sapna Choudhary के कार्यक्रम में बेकाबू भीड़ ने जमकर बवाल किया। पथराव के बीच कुर्सियां चली तो भगदड़ मच गई। आयोजकों ने सपना को बचाकर किसी तरह से मंच से नीचे उतारा। पुलिस ने भीड़ को नियंत्रित करने के लिए लाठीचार्ज कर दिया और कार्यक्रम को बीच में ही खत्म करना पड़ा। कानपुर में रविवार ग्यारह फरवरी की शाम बृजेन्द्र स्वरूप पार्क में कार्यक्रम था। तय समय शाम छह बजे से एक घंटे लेट सात बजे Sapna Choudhary मंच पर पहुंची। दो गाने तक तो स्थिति सामान्य रही। जैसे ही आंखों का काजल गाने पर थिरकना शुरू किया, भीड़ बेकाबू होने लगी। लोगों ने हंगामा और हूटिंग शुरू कर दी। चौथे पांचवें गाने तक सपना ने खुद माइक पकड़कर लोगों को शांत रहने की अपील की। इसके बाद जब सपना ने पल पल याद तेरी सतावे गीत पर डांस शुरू किया तो भीड़ बेकाबू हो गई। कार्यक्रम स्थल पर रखी कुर्सियां एक दूसरे पर फेंकी जाने लगी। मीडिया कर्मियों से हाथापाई होने लगी। कार्यक्रम स्थल पर पत्थर चलने शुरू हो गए। फोर्स ने लोगों को रोकने का प्रयास किया। पथराव और हाथापाई के बीच दो दर्जन से अधिक लोग जख्मी हो गए। हालात बेकाबू हो गए तो Sapna Choudhary को बीच में ही कार्यक्रम रोकना पड़ा। आयोजन स्थल के बाहर रोशनी के पर्याप्त इंतजाम नहीं थे। Sapna Choudhary के मंच पर तो पर्याप्त रोशनी थी, लेकिन बाहर कोई खास इंतजाम नहीं था। इसी का फायदा बाहर खड़े लोगों ने उठाया।
देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें।